वीडियो स्टार्ट करने से पहले साथ अफ्रिकन वुमेंस क्रिकेट टीम के लिए एक लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें जहाँ पार इस वीडियो का लाइक टारगट 30 लाइक से हैं ICC Women's T20 World Cup का बारवा मैच साथ अफ्रिका वुमेंस वर्सिस स्कोटलेंड वुमेंस के दरम्यान दुबई क्रिकेट इंटरनेशनल स्टेडियो में खेला गया साथ अफ्रिकन वुमेंस ने डोस जित कर पहले बैटिंग करने का फैसला किया अगर इस मैच की मुकमल हाईलाइट की बात करें तो सौट अफ्रिका की जन्ट से कप्तान वल्वरेट और तजमीन बिर्ट्स ओपनिंग करने के लिए शानदार शुरुआत मिली टीम सौट अफ्रिका को साथ ओवर्स के अंदर साथ रंस बना लिये थे बिना किसी नुकसान पर टीम दर्शन अफ्रिका की पहली विकर्ट 64 रंस पर गिरी कप्तान वल्वरेट चालिस रंस बना कर आउट हुई उसके बाद बैटिंग करने के लिए एने के बोश आई जिन्होंने 11 रंस बना है 13 गिनों के ओपर और दूसरी विकर्ट टीम साथ अफ्रिका की 89 रंस के ओ बना कर आउट हुई उसके बाद बैटिंग करने के लिए सुन लाइस आई और अगर देखा जाए तो 147 रंस पर चोथी विकर्ट टीम दर्शन अफ्रिका की गिरी और यू सौथ अफ्रिका ने 20 ओवर्स के अंदर 166 रंस बनाए 5 विक्टों के नुकसान पर सबसे ज्यादा तजमीन ब्रिट्स और मैजिजन कैप्स ने 43-43 रंस बनाए जबके कप्तान वलवर्डर ने 40 रंस की निक्स खेरी बोलिंग की बात करें तो टीम स्कॉटलेंड की जनब से एक विकर्ट स्लेटर ने हासल की एक विकर्ट कैथराइन ब्राइस ने एक विकर्ट ही उलिविया ब गिरी जबके दूसरी विकर्ट 16 रंस पर गिरी तीसरी विकर्ट 30 रंस पर गिरी और यूँ टीम स्कॉटलेंड की साथ विक्टें 56 रंस पर गिर चुकी थी अगर देखा जाए तो स्कॉटलेंड की टीम को 34 गिन्द पर मजीद 90 रंस चाहिए थे 70 रंस बना लिये थे 8 विकर में था टीम साउथ अफ्रिकन वूमेंस की तो वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजेगा